दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूँ modern history में एक नए लेक्चर सीरीज को लेकर के, जिसमें हम चर्चा करेंगे दोस्तों कांग्रेस की स्थापना के पहले और कांग्रेस की स्थापना के बाद जो कुछ भी दोस्तों महत्वपूर्ण संगठन या संस्थाएं भारत में बनी हैं उन सभी के बारे में दोस्तों आज पढ़ने वाले हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप मुझे बता दो कि आप कल्पना कर सकते हो कि इस तरह के सवाल आएंगे कि नहीं। सवाल पूछता है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ, या फिर आत्मीय सभा, या फिर वेदांत कॉलेज, या फिर युवा बंगाल आंदोलन, या फिर ब्रह्म समाज की स्थापना, या बंग भाषा प्रकाशन सभा इसकी स्थापना, लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना, तत्वबोधिनी सभा हो गया, बालिका विश्वविद्यालय किसने बनाया, बंगाल ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने किया, परमहंस मंडली सभा किसने बनाई, पूना सार्वजनिक सभा किसने बनाया, वेद समाज का संबंध किससे है, देव समाज का संबंध किससे। इस तरह के तमाम ऐसे सवाल, तमाम ऐसी संस्थाएं हैं जो आपसे सीधे तौर पर परीक्षा में पूछी जाती हैं। कुल मिला के चार पांच चीजें पूछी जाती हैं कि उसकी स्थापना कब हुई है, उसकी स्थापना कहां हुई है, उसकी स्थापना किसने की है, या चौथा इंपॉर्टेंट सवाल पूछ सकता है कि उद्देश्य क्या था या किस कारण से इसको बनाया गया। बस इतना ही सवाल इंपॉर्टेंट है। तो याद रखेंगे आज हमारा 120वां लेक्चर है, ठीक है। और मैं आपको शुरू से कहते आया हूं कि देखिए Study91 के साथ जुड़ जाइए, क्योंकि ये चैनल दोस्तों हर एक टॉपिक पर, हर एक मुद्दों पर चर्चा करेंगे हम, कहीं कुछ छूटने वाला नहीं और सीक्वेंस से चीजें आपकी तैयार हो जाएंगी, ठीक है। तो आज हमारे 3600 सवाल भी कंप्लीट होने वाले, क्योंकि आज हम चर्चा करेंगे 3571 से लेकर के 3600 सवालों तक के आ, आ, सवाल देखेंगे और यहां तक की तैयारी हमारी हो जाएगी। याद रखिए ये जो क्लास आप पढ़ रहे हैं ये डेमो क्लास है, जो कुछ मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं डेमो। सर किस चीज का डेमो चल रहा है? तो हिस्ट्री के modern history का दोस्तों डेमो चल रहा है, क्योंकि modern history की क्लास भी चल रही है। तो modern history का जो हमारा पेड प्रोग्राम आया है, फाउंडेशन बैच आया, मैंने आपसे कहा मैं आपको एक एक विषय की क्लास दूंगा और उस विषय को पढ़ने के बाद भारत का कोई भी एग्जाम दीजिए, कहीं कुछ रुकने वाला नहीं है। याद रखिए बहुत शानदार बैच है, बार बार आप डिमांड कर रहे हैं तो ये बैच आपके सामने आ चुका है, इसे आप ज्वाइन करिए। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके आप संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। सीधे आते हैं सवालों पर, पढ़ना शुरू करते हैं। याद रखेंगे दोस्तों आज हमारा दिन कौन सा है, तो 120वां दिन है और बहुत खुशी हो रही है कि लगातार मैं इतने दिनों से यूट्यूब पर आपको लगातार क्लासेस दे रहा हूं और सीक्वेंस से क्लासेस दे रहा हूं। इसी सीरीज में दोस्तों हर एक सब्जेक्ट कवर कराए जाएंगे और 3571 से 3600 तक के सवाल पढ़ेंगे, विभिन्न संगठन और संस्थाओं के बारे में पढ़ने चल रहे हैं। और ये संस्थाएं दोस्तों सत्रह से लेकर 1905 के बीच में जितनी भी संस्थाएं बनी हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। पहला सवाल देता दोस्तों कि एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने किया, तो दोस्तों इसे पढ़ा जाता है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। क्या कहा जाता है दोस्तों? इसका पूरा नाम है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। तो दोस्तों इसके नाम में ही अर्थ छिपा हुआ है कि अगर आपसे पूछे कि इसकी स्थापना कहां पर हुई है, तो दोस्तों इसके नाम ही लग रहा है कि इसकी स्थापना कहां हुई दोस्तों, कलकत्ता में हुई है, क्योंकि इस सोसाइटी का, इस संगठन का पूरा नाम क्या है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, ठीक है। तो उसके नाम से ही पता चल गया। अब दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल की स्थापना कब हुआ है, तो याद रखेंगे दोस्तों सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। कब हुआ दोस्तों? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ है। और किसने किया है, तो याद रखिएगा विलियम जोन्स ने किया था। किसने किया था दोस्तों? विलियम जोन्स नामक एक व्यक्ति ने दोस्तों इसकी स्थापना किया था। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और परीक्षा में काफी बार आपसे पूछा गया है, ठीक है। अगला सवाल, आत्मीय सभा की स्थापना किसने किया? जी हां दोस्तों, आत्मीय सभा की स्थापना याद रखिएगा, इसकी स्थापना भी कहां हुई दोस्तों? कलकत्ता में ही हुई है। जी हां दोस्तों, कलकत्ता में ही आत्मीय सभा की स्थापना हुई है। और कब हुई दोस्तों? तो याद रखिएगा यह हुआ था 1814 ईस्वी में। तमाम ऐसी किताबें हैं जहां आपको 1815 भी मिलने वाला, ठीक है। बात आती है कि सर 14-15 में क्या सही है, तो याद रखिएगा 1814 ही याद रखेगा, आप 15 पे मत जाइएगा, जो आपको है मैं बता दे रहा हूं, ठीक है। और किसने किया स्थापना? तो याद रखिएगा आपने नाम सुना होगा राजा राम मोहन राय जी का नाम सुना होगा, इन्होंने ही दोस्तों इसकी स्थापना किया था आत्मीय सभा की, ठीक है। आत्मीय सभा को दोस्तों मित्र मंडल भी कहा जाता है, याद रखेंगे इसका एक और नाम है, इसको मित्र मंडली भी कहा जाता था। आत्मीय सभा को क्या कहा जाता था? मित्र मंडली के नाम से भी जानते हैं। ये छिपा हुआ दोस्तों आंसर है, हो सकता है परीक्षा में आपसे आत्मीय सभा ना पूछ करके क्या पूछ दे, मित्र मंडली पूछ दे, तो परेशान मत होएगा। यही आत्मीय सभा जिसे मित्र मंडली के नाम से जानते हैं 1814 में राजा राम मोहन राय जी ने बनाया है, याद रखेंगे, ठीक है। 15 कुछ किताबों में दिया है, लेकिन अगर 14-15 की बात करेंगे तो 14 ही आपका सही जवाब होगा। दोस्तों एक सवाल आता है वेदांत कॉलेज, जी हां दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई है? तो वेदांत कॉलेज की स्थापना भी कहां हुई दोस्तों? याद रखेंगे कलकत्ता में ही वेदांत कॉलेज की स्थापना हुई है। क्यों दोस्तों? अच्छा बार बार जवाब ये क्यों आ रहा है? क्योंकि याद रखेगा इसके संस्थापक भी कौन है? राजा राम मोहन राय जी हैं। और राजा राम मोहन राय कहां के रहने वाले थे दोस्तों? ये कलकत्ता के रहने वाले थे, इसलिए इनकी संस्थाएं ज्यादातर कहां देखने को मिल रही हैं? कलकत्ता में। हाँ, कब हुआ था दोस्तों ये अच्छा सवाल है, तो याद रखेंगे ये 1825 ईस्वी में राजा राम मोहन राय जी ने क्या बनाया दोस्तों? ये वेदांत कॉलेज बनाया है, जिसमें वेदांत संबंधित शिक्षाएं भी दी जाती थी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा वो वाला वेदांत मत करेगा दोस्तों, क्योंकि राजा राम मोहन राय एकेश्वरवाद पर विश्वास रखते थे, कुप्रथाओं से दूरी की बात करते थे, ठीक है। इस तरह से दोस्तों वेदांत कॉलेज उन्होंने बनाया है 1825 ईस्वी में, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, और कौन कौन से सवाल पूछते हैं। एक सवाल आता है युवा बंगाल आंदोलन। देखिए युवा बंगाल आंदोलन ना, ये कोई संगठन नहीं था, ये दोस्तों एक तरह का आंदोलन था। और इस आंदोलन की बात जब हम करते हैं तो हम बात करते हैं दोस्तों हेनरी, हेनरी विवियन डेरोजियो के बारे में। किसके बारे में? हेनरी विवियन, विवियन डेरोजियो के बारे में। अब दोस्तों मैं यहां बताना चाहूंगा, हेनरी विवियन डेरोजियो के बारे में बात करेंगे तो ये कलकत्ता विश्वविद्यालय, अच्छा ये कहां के थे दोस्तों? ये मूल निवासी थे दोस्तों पुर्तगाल के। कहां के थे दोस्तों? पुर्तगाल के थे। एक्चुअली में पुर्तगाली नहीं थे, इनके पिताजी पुर्तगाली थे और इनकी माता अंग्रेज थी, ठीक है, उन्हीं से पैदा हुए थे और ये प्रॉपर ढंग से कलकत्ता में रहते थे। तो याद रखेंगे ये जो युवा बंगाल आंदोलन चला दोस्तों, ये भी कलकत्ता में ही चला है। और ये कलकत्ता में जो विश्वविद्यालय था दोस्तों, ये उसके प्राचार्य थे, उसके अध्यापक थे। वहीं पर दोस्तों 1826 से लेकर के 1831 के दौरान दोस्तों उन्होंने इस आंदोलन की स्थापना किया है। हालांकि परीक्षा में जब आप इसकी बात करेंगे ना, तब आपको उत्तर अलग मिलेगा। तब दोस्तों आप पढ़ेंगे, जब इसके बारे में पहली बार पढ़ने जाते हैं तो आप पढ़ेंगे कि बहुत सारी किताबों में लिखा है कि इसकी स्थापना कब मानी जाती है। ये एक सोसाइटी के रूप में दोस्तों 1875 में निर्मित हुआ और भारत में इसकी स्थापना कब मानी जाती है, तब आप पढ़ते हैं दोस्तों 1886 में, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ तीन तरह के उत्तर आपको देखने को मिलते हैं। देखिए जब आप इतिहास पढ़ते हैं, ठीक है, तो मैं आपको उन सभी बातों पर आपका ध्यान केंद्रित करूंगा जहां पर एक ही सवाल के अनेक उत्तर होते हैं। जैसे पहला मैंने बताया आत्मीय सभा, आप गूगल कीजिएगा या आप अच्छी अच्छी किताबों को रखिएगा, आपको एक से एक राइटर की किताबों में कहीं पर 1814 मिलेगा, कहीं पर 1815 मिलेगा। दोस्तों अब ऐसे में किया क्या जाए, मैंने आपसे कहा है कि इतिहास में पीछे जाकर तो झांका नहीं जा सकता है, ठीक है। अब इतिहासकारों ने अपने अपने मत अपने अपने स्रोतों के हिसाब से तिथि तय की है। कुछ ने कहा 1814, कुछ ने कहा 1815। आप गूगल भी कर सकते हैं, गूगल भी कर सकते हैं। 10 साइट ओपन करेंगे तो 10 में आपको यही उत्तर मिलेगा कि कहीं 1814 मिलेगा, कहीं 1815 मिलेगा। बात आती है नितिन सर आप किस मत को मानते हैं, तो नितिन सर 1814 को मानते हैं, ठीक है। और मुझे लगता है सही भी है, क्योंकि मैंने जो शोध किया उस शोध के आधार पर 1814 ही होना चाहिए अगर मैं उत्तर निकालूं तो। उसी तरह से आप यहां भी याद रखेगा, अगर यंग बंगाल आंदोलन की बात करेंगे, यंग बंगाल, अच्छा कुछ लोग इसे बंग भंग समझते हैं। देखिए बंग भंग जो चला था वो बंगाल विभाजन जब हुआ था उसके फलस्वरूप आया था, और लॉर्ड कर्जन ने 1905 में बंगाल विभाजन किया था, तो वो उसकी बात नहीं करते। ये यंग बंगाल आंदोलन है दोस्तों, इसको हेनरी विवियन डेरोजियो ने स्टार्ट किया था। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर किसी के दिमाग में आ रहा है कि सर ये 1876 या 1886 कर लें, तो बता दूं दोस्तों 1836 के आसपास है ये हेनरी विवियन डेरोजियो की मृत्यु हो गई थी। तो बताइए जब वो मर जाएंगे तो फिर आंदोलन आएगा कैसे? यानी बात यह है कि युवा बंगाल आंदोलन की जो नींव रखा था वो नींव हेनरी विवियन डेरोजियो ने रखा था। और ऐसे में ना तो 76 करिएगा ना तो 86 करिएगा, क्यों? अब ना 75 करिएगा, 1876 नहीं 1875, ना तो 75 करिएगा ना 86 करिएगा, सीधे आपको अपना जवाब क्या करना दोस्तों, तो सीधे आपको अपना जवाब क्या देना है, 1826 से 31 के दौरान देना है। इसमें भी दोस्तों अगर मुख्य रूप से तिथि की बात करेगी तो आप 1826 की तिथि को ही मान्य करेगा, क्योंकि यार जब कोई व्यक्ति जीवित रहेगा तभी तो आंदोलन करेगा। हाँ, बाद में चल के इसकी विधिवत स्थापना होती है 1875 में और भारत में इसकी स्थापना 1886 में मानी जाती है। तो यह भी आप याद रखेंगे। ये सब अच्छे अच्छे सवाल हैं और किस तरह से दोस्तों तरीके से पूछे जाते हैं इसको भी ध्यान दीजिएगा। ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुआ था? ये तो बहुत आसान है दोस्तों, ब्रह्म समाज की स्थापना कहां हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुआ था दोस्तों? तो 1828 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और किसने किया था? तो याद रखेंगे राजा राम मोहन राय जी ने किया था। किसने किया था? राजा राम, राजा राम मोहन राय जी ने इसकी स्थापना किया था। राजा राम मोहन राय जी ने इसकी स्थापना किया था। दोस्तों जब आप ये पढ़ ही रहे हैं तो आपको एक चीज और बता दूं, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है परीक्षा में, पूछता है धर्म सभा की स्थापना। क्या पूछता है? जैसे ब्रह्म समाज लिखा ना, ऐसे धर्म सभा पूछता है। याद रखिएगा धर्म सभा की स्थापना राधाकांत देव ने किया था। किसने किया था?
राधाकांत देव ने किया था। और कब किया था दोस्तों? 1830 ईस्वी में किया था। तो प्लीज यार इसको भी जरा याद रखना। तो देखिए बीच बीच में जितने भी फैक्ट मुझे याद आ रहे हैं, ठीक है, वो फैक्ट मैं आपको देने का प्रयास कर रहा हूं। और आपको आज की क्लास पढ़ने के बाद ना बहुत सारा ज्ञान होगा। और याद रखेगा ये दो पार्ट में आपको पढ़ाऊंगा, दो पार्ट में जितने भी संगठन भारत में बने हैं उनका निचोड़ आपको दे दूंगा, निचोड़ पूरा मिल जाएगा आपको, ठीक है। बस बने रहिए क्लास में और देखते रहिए वीडियो को, ठीक है। अगला सवाल आता है बंग भाषा प्रकाशन सभा। सर ये भाषा वाषा लगा करके इस तरह की सभा किस उद्देश्य से बनाई गई थी? तो याद रखिएगा इसका उद्देश्य था बंगाली भाषा का प्रचार प्रसार करना। क्या करना दोस्तों? तो बंगाली भाषा का, भाषा का प्रचार प्रसार करना, प्रचार प्रसार करने के उद्देश्य से ये बना गया था, बनाया गया था बंग भाषा प्रकाशन सभा, ठीक है। और पूछ रहा दोस्तों इसके संस्थापक कौन थे, किन्होंने इसकी स्थापना किया था? तो याद रखेंगे 1836 ईस्वी में, बहुत सारे लोग कहते हैं 1836 ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने, दत्त 1835 में मृत्यु हो गई राजा राम मोहन राय की, कर स्थापना कर दी। हाँ, किताब उठा के देखो आपको मिलेगा, सीधे तौर पे लिखा रहता बंग भाषा प्रकाशन सभा 1836 राजा राम मोहन राय। 36 में थे राजा राम मोहन राय, इसके पहले तो उनकी मृत्यु हो गई थी, 35 में नहीं 33 में उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है, 1833 में ही। और यहां नहीं, लंदन के ब्रिस्टल में दोस्तों उनकी मृत्यु हो गई थी। तो जब उनकी मृत्यु हो गई थी तो इसकी स्थापना उन्होंने कैसे किया होगा? याद रखिएगा इसकी स्थापना उन्होंने नहीं, राजा राम मोहन राय के सहयोगियों ने किया था। किसने किया था? राजा राम मोहन राय के सहयोगियों ने किया था। राय के, राय के सहयोगियों ने, सहयोगियों ने इसकी स्थापना किया था। किसके लिए दोस्तों? बंगाली भाषा के प्रचार प्रसार के लिए, बंगाली भाषा को प्रोत्साहन के लिए दोस्तों इसको आ, किया गया था बंग भाषा प्रकाशन सभा। मेरी बात समझ में आ रहा है ना अच्छे से आपको? तो याद रखेगा ये 1836 हो गया। आगे बढ़ेंगे, एक सवाल आता है लैंड होल्डर सोसाइटी। जी हां दोस्तों, लैंड होल्डर सोसाइटी का एक और नाम है, इसको जमींदारी सभा भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? जमींदारी, जमींदारी सभा, जमींदारी सभा के नाम से भी दोस्तों इसको जानते हैं। तो परीक्षा में अगर जमींदारी सभा दे दे या लैंड होल्डर सोसाइटी दे दे तो कंफ्यूज मत होएगा। अच्छा, इसको बनाने का उद्देश्य क्या था? तो सिंपल सी बात है, याद रखिएगा इसको बनाने का उद्देश्य इसके नाम में ही छिपा हुआ दोस्तों, जमींदारों के हितों की रक्षा करना, जमींदारों के हितों की, हितों की, हितों की रक्षा करना, ये दोस्तों इसका क्या था उद्देश्य था। किसका मैं बात कर रहा हूं? लैंड होल्डर सोसाइटी का। और लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना कब और किसके द्वारा की जाती है? तो याद रखेंगे 1838 ईस्वी में लैंड होल्डर सोसाइटी बना हुआ है। और किसने बनाया है? याद रखेगा द्वारकानाथ टैगोर जी ने बनाया। किसने बनाया दोस्तों? द्वारकानाथ टैगोर जी ने इसका, इसका निर्माण किया है, इसको याद रखिएगा। और किस लिए किया है? तो जमींदारों के हितों की रक्षा के लिए दोस्तों इसका निर्माण किया गया था लैंड होल्डर सोसाइटी का, ठीक है। अगला सवाल दोस्तों, तत्वबोधिनी सभा। बहुत अच्छा सवाल दोस्तों, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब किया गया और किसने किया है? तो तत्वबोधिनी सभा जिस तरह से ब्रह्म समाज आया था उसी तरह से दोस्तों बंगाल में ही, और याद रखिएगा यहां लोकेशन तो दिया नहीं है, लेकिन आप याद रखिएगा तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कहां पे किया गया था? याद रखेंगे बंगाल में किया गया था। कब किया गया था? तो अठारह सौ उनतालीस में। कब किया गया था दोस्तों? अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में यह तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की गई है। और किसने किया है? तो याद रखिएगा देवेंद्र नाथ ठाकुर ने या देवेंद्र नाथ टैगोर ने, ठीक है। देवेंद्र नाथ ठाकुर या टैगोर, दोनों इन्हीं की टाइटल है, चाहे ठाकुर कहिए चाहे टैगोर कहिए, ये दोनों इनका नाम मिलता है, देवेंद्र नाथ ठाकुर कहिए चाहे देवेंद्र नाथ टैगोर कहिए ये। अच्छा, ये तत्वबोधिनी सभा को दोस्तों क्यों बनाया गया, तो इसका उद्देश्य क्या था? अगर इसका उद्देश्य जानना चाहे परीक्षा में, ठीक है, या पूछे कभी तो बताएगा दोस्तों कि राजा राम मोहन राय के विचारों को बढ़ाना। किसका दोस्तों? राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय के, के विचारों को बढ़ाना, विचारों को, विचारों को बढ़ाना, याद रखेगा। उसी उद्देश्य से दोस्तों ये तत्वबोधिनी सभा बनाई गई थी। कब? अठारह सौ उनतालीस में, जब इनकी मृत्यु हो जाती है उसके बाद, ठीक है। अगला सवाल देखिए क्या लिख रहा है, कह रहा है लंदन में। पहले लोकेशन लिख लिया दोस्तों, लोकेशन यानी कहां पूछेगा तो क्या जवाब होगा आपका, पहले बता दीजिएगा लंदन इसका जवाब है, ठीक है। लिख रहा लंदन में ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। अच्छा, मतलब भारत वाले इंग्लैंड में भी जाके या लंदन में भी जाके, अ, संस्थाएं बनाते थे। जी हाँ दोस्तों, बनाया करते थे। और ये संस्था कब बनी थी दोस्तों? तो अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में। जी हाँ दोस्तों, अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में, ठीक है, इंग्लैंड में बनी थी। और किसने बनाया था? तो याद रखिएगा एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है villiam adom. क्या नाम है दोस्तों? villiam adom नाम है। villiam adom कौन है दोस्तों? तो ये राजा राम मोहन राय के मित्र हैं, ठीक है। राजा राम मोहन राय बड़े पॉपुलर थे, है कि नहीं, लग रहा होगा आपको, ठीक है। तो ये राजा राम, राजा राम मोहन रॉय, मोहन राय के क्या थे दोस्तों? मित्र थे। ये उन्हीं के द्वारा दोस्तों ये संगठन बनाया गया है, याद रखिए, जिसका नाम है ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। अच्छा, इसका उद्देश्य क्या था सर, क्यों बनाया गया? तो याद रखिएगा भारतीयों की स्थिति के बारे में जानकारी देना, ठीक है। भारतीयों के, भारतीयों के स्थिति, स्थिति, स्थिति के बारे में, स्थिति के बारे में, बारे में, अ, जानकारी देना, ठीक है। किसको जानकारी देना दोस्तों? तो इंग्लैंड में, ठीक है, जानकारी देना। कहां पर? इंग्लैंड के जो लोग हैं ना, उनको भारतीयों की स्थिति के बारे में बताना, वो किसका काम था? तो जो लंदन में सोसाइटी बनी थी उसका नाम है ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। क्या नाम है दोस्तों? ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। एकदम पिघला करके सबसे आसान शब्दों में बता रहा हूं, ठीक है। ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी कहां बनी थी? ब्रिटेन में बनी थी, लंदन में बनी थी, ठीक है। और किसने बनाया था? villiam adom ने बनाया था। वो राजा राम मोहन राय के मित्र थे और उनका काम था भारतीयों की स्थिति के बारे में इंग्लैंड के नागरिकों को जानकारी देना, ताकि भारतीयों के साथ कोई दुर्व्यवहार न हो, ठीक है। अगर जानकारी मिलती रहेगी तो फिर उससे क्या होता है, पता चलेगा ना कि हमारी सरकार, उनको पता चलेगा कि हमारी सरकार भारत में जा रही तो वहां के नागरिकों के साथ कैसा व्यवहार कर रही, ठीक है। इसलिए दोस्तों इस संगठन का निर्माण किया गया था। अगला सवाल है परमहंस मंडली सभा। कभी-कभी खाली लिखता है कि परमहंस मंडली की स्थापना किसने किया है और कभी-कभी सभा दे देता है, तो घबराइएगा मत दोस्तों। परमहंस मंडली की सभा की स्थापना किसने किया था? तो रामकृष्ण परमहंस किसके गुरु थे? वैसे हम पढ़ते हैं स्वामी विवेकानंद के, लेकिन दोस्तों यहां पर आपका उत्तर वो नहीं होगा, ठीक है। बच्चे सोचते हैं कि परमहंस मंडली, और जिनको नहीं पता होता ना स्वामी विवेकानंद टिक करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। याद रखिएगा इसकी स्थापना किसने किया था? Gopal Hari Deshmukh ने किया था। किसने किया था? याद रखेंगे गोपाल Hari Hari Deshmukh ने दोस्तों इसकी स्थापना किया। जिनको नहीं पता होता है वो दोस्तों परमहंस के नाम पर दोस्तों तुक्का यहां पर मानने का प्रयास करते हैं। आप मत मारिएगा नहीं तो गलत हो जाएगा। याद रखेंगे 1840 ईस्वी में यह परमहंस मंडली बनाई गई है, परमहंस मंडली सभा बनाई गई, Gopal Hari Deshmukh ने बनाया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। लिख रहा है कि हाँ, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया, जब ये पूछेगा तब आप अपना जवाब क्या दीजिएगा, विवेकानंद दीजिएगा। ठीक है, ब्रिटिश सार्वजनिक सभा, जी हाँ दोस्तों, इसके पहले हमने पढ़ा ब्रिटिश इंडिया के बारे में पढ़ा था, देखिए ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के बारे में पढ़ा था और villiam adom के बारे में पढ़ा था। यहाँ ब्रिटिश सार्वजनिक सभा की बात कर रहे हैं। ये सार्वजनिक सभा दोस्तों ये कब और किसके द्वारा बनाई गई है, तो याद रखेंगे ये दादा भाई नौरोजी ने बनाया था। किसने बनाया था, कब बनाया था दोस्तों, तो अठारह ईस्वी में, अठारह ईस्वी में किसने बनाया था, याद रखेंगे दादा भाई, दादा भाई नौरोजी ने दोस्तों इसका निर्माण किया था। अच्छा कैसे सर इसको याद रखा जाए, क्योंकि ये तो भूल जाएंगे, तो याद रखेगा सार्वजनिक, सार्वजनिक मतलब क्या होता है, सभी लोगों से, यानी जनता से, और जनता से क्या करना चाहिए, सबको प्रेम करना चाहिए। प्रेम मतलब I love you बोलिए, सीधे सीधे I love you बोलिएंगे दोस्तों, और I love you को क्या लिखते हैं आप, वन फोर थ्री लिखते हैं। तो यहां देखिए तिरालीस का संबंध तिरालीस से है, आपको दिख रहा होगा। इस तरह से सार्वजनिक सभा की स्थापना कब हुआ दोस्तों, ये अठारह सौ तिरालीस में हुआ। और सबसे ज्यादा प्रेम किससे, तो दादा से, तो दादा भाई नौरोजी। इस तरह से ट्रिक बना के इसको याद रखेगा, नहीं तो भूल जाएंगे, ठीक है, नहीं तो भूल जाएंगे, इसको ध्यान रखेंगे। बहुत अच्छा सवाल है, याद रखने लायक है, ठीक है। बंगाल ब्रिटिश इंडिया की स्थापना, बंगाल ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन यहां पे लगा लिया गया। क्या लगा लीजिएगा यहां पर, यहां पर एसोसिएशन लिख लीजिएगा दोस्तों। और आपको बताना है कि इस एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी, तो बंगाल ब्रिटिश, देखिए इसके पहले हमने पढ़ा था ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, हमने क्या पढ़ा था, अगर आपको ध्यान हो तो पीछे मैं आपको दिखा दे रहा हूं अभी, हमने पढ़ा था British, British India, British India association, और इस एसोसिएशन को बनाया था villiam adom ने। किसने बनाया था दोस्तों, villiam adom ने बनाया था। और कब बनाया था, तो याद रखेंगे अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में बनाया था, ताकि भारतीयों की स्थिति के बारे में लोगों को जागरूक किया जा सके, बताया जा सके। देख रहे हैं आप पे ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी या ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, ठीक है। यहां पर बंगाल ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन है, इसका भी काम सेम टू सेम वैसा ही है, बस याद रखेगा इसको एक अलग व्यक्ति ने बना लिया। इसको दोस्तों अठारह सौ तिरालीस में बनाया गया, ठीक है। जब दोस्तों उनतालीस वाला काम सक्सेसफुल हो गया कि भाई वहां रह के वहां की संस्था इंग्लैंड के लोगों को दोस्तों जागरूक कर रही भारतीयों के बारे में बता करके, तो क्यों ना इस तरह की एक संस्था भारत में भी बने। इस तरह से अठारह सौ तिरालीस में याद रखेगा जॉर्ज थॉमसन ने, किसने दोस्तों, जॉर्ज, जॉर्ज थॉमसन ने याद रखेगा इसकी स्थापना कहां पर किया, ये बंगाल में किया है, याद रखेंगे। और उसका भी काम यही था, एकदम एग्जैक्ट यही काम था, याद रखेंगे। समझ में आ रहा है ना। पहली वाली संस्था उनतालीस में बनी थी, उसको villiam adom ने बनाया था।
बाद वाली संस्था अठारह में बनी है, ठीक है, चार साल बाद बना, इसको जॉर्ज थॉमसन ने बनाया था, ठीक है। समझ में आ रहा है? ये इतना ज्यादा टेक्निकल सवाल है ना कि परीक्षा में अगर आता है ना तो लोग तुक्का ही मारते हैं, क्योंकि जानकारी होती किसी को नहीं और रोज रटने में लगे रहते हैं। आपको मैं विश्वास दिलाता हूं, इस वीडियो को एक से दो बार देख लीजिए, निश्चित रूप से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक संस्था दोस्तों जिसका नाम है रहनुमाई माजदायन सभा। क्या नाम है दोस्तों? रहनुमाई माजदायन सभा। याद रखिएगा, ये रहनुमाई माजदायन सभा जो बना था ना, इसका उद्देश्य क्या था, तो मैं बता देता हूं दोस्तों, पर्दा प्रथा को समाप्त करना। किसको? पर्दा पर्दा प्रथा को, पर्दा प्रथा को समाप्त करना। और याद रखेगा, यह एक धार्मिक आंदोलन था। यह क्या था दोस्तों? यह एक तरह का धार्मिक आंदोलन कहा जाता है, जो किससे संबंधित था दोस्तों? जो पारसियों से संबंधित था। किससे संबंधित था? पारसियों से। दादा भाई नौरोजी भी क्या थे दोस्तों? एक पारसी व्यक्ति थे, आपको पता होगा, ये आप याद रखेंगे। तो इन्हीं लोगों से संबंधित है। लिख रहा है इसकी स्थापना कब और किसके द्वारा किया गया, तो याद रखेंगे बंबई में इसकी स्थापना हुआ था। कहां पर हुआ था? तो ये अगर पूछता है तो बताएगा कि बंबई में इसकी स्थापना हुआ था। और कब हुआ था दोस्तों, कब हुआ था ये पूछेगा तो अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में बताना है। क्या बताना है? अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में रहनुमाई माजदान सभा बना है। और किसने बनाया दोस्तों? तो मैंने बताया ना आपको, दादा भाई नौरोजी ने। किसने बनाया दोस्तों? दादा भाई नौरोजी ने बनाया है। इसके पहले नौरोजी जी ने अठारह सौ तिरालीस ईस्वी में आ, क्या बनाया था दोस्तों? ब्रिटिश सार्वजनिक सभा बनाया था। क्या बनाया था? ब्रिटिश ब्रिटिश इंडिया सार्वजनिक सभा, ठीक है, उसको भी याद रखेंगे। ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, बहुत अच्छा सवाल दोस्तों। देखिए इंडियन एसोसिएशन अलग है और ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन अलग है, आपको ध्यान देना, यहां ब्रिटिश शब्द जुड़ा है तो ये अलग हो जाएगा और ये जो अलग है। अभी के लिए क्या पूछ रहा है आपसे, सीधे सीधे पूछ रहा है कि ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब और किसके द्वारा किया गया, तो याद रखेंगे दोस्तों कब के अलावा हमको कहां भी पढ़ना है तो कहां किया गया, सवाल ये रहेगा तो बताएंगे हम कि कलकत्ता में किया गया। कहां पर किया गया दोस्तों? कलकत्ता में किया गया। दूसरा सवाल दोस्तों किससे है कि कब किया गया, अगर ये पूछेगा तो जवाब होगा दोस्तों अठारह सौ इक्यावन में ही किया गया था, अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था। और तीसरा सवाल है कि किसने किया था, तो याद रखेंगे देवेंद्र नाथ ठाकुर ने किया था। किसने किया था दोस्तों? देवेंद्र नाथ नाथ ठाकुर जी ने किया था। ठाकुर कहिए चाहे टैगोर कहिए, मैंने पहले भी आपको बताया इन्होंने किया था। इसी में दोस्तों, इसी ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन में पहली बार अलग विधानसभा की मांग की गई। क्या मांग की गई दोस्तों? अलग विधान विधान सभा की मांग भी दोस्तों इसी ने किया था, इसी एसोसिएशन ने किया था। इसके अलावा दोस्तों स्टाम्प शुल्क समाप्त करने की बात भी इसी ने किया था। स्टाम्प शुल्क समाप्त करने की बात भी दोस्तों इसी संस्था ने किया था, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। लेकिन इंडियन एसोसिएशन पूछेगा तो जवाब आपका अलग हो जाएगा, तब सुरेंद्रनाथ बनर्जी वगैरह का नाम आता है। लिख रहा बालिका विद्यालय की स्थापना दोस्तों ये कब और किसने किया, तो किसने किया है तो याद रखेंगे ज्योतिबा फुले का नाम सुना होगा, जो आगे चल के दोस्तों ज्योतिबा फुले जी ने क्या बनाया, सत्य समाज बनाया है, तो ज्योतिबा फुले जी ने ये बालिका विद्यालय की स्थापना भी किया था। और कब किया था, तो टाइम पीरियड दोस्तों अभी यही चल रहा है, अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में। कब चला है? अठारह सौ इक्यावन में ही बालिका विद्यालय बना था महिला शिक्षा के लिए, ठीक है। इसी तरह से महिला शिक्षा के लिए सबसे ज्यादा काम डीके कर्वे ने किया है, ठीक है। याद रखेंगे डीके कर्वे का नाम दोस्तों बहुत आता है, विधवा महिलाओं के लिए दोस्तों शिक्षा व्यवस्था उन्होंने चुस्त दुरुस्त किया है, तो उसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। याद रखिएगा Study91 के प्लेटफॉर्म से कई सारी किताबें भी लॉन्च की गई हैं, किताबें बहुत शानदार हैं। अगर आपको ये बिलीव हो रहा है या आपको महसूस हो रहा है कि Study91 बेस्ट कंटेंट देता है, अच्छा मटेरियल देता है, जो यूट्यूब पर इतना अच्छा काम कर सकता है वो अपनी किताबों में, अपने कोर्स में बहुत अच्छा काम करता है, ये विश्वास रखिएगा, ठीक है। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, किसी तरह की समस्या हो रही है, किताब नहीं परचेज कर पा रहे हैं या परचेज किए हैं, आपको ट्रैकिंग आईडी वगैरह नहीं मिले, जो कुछ दिक्कत है आप इस नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आप इस नंबर पर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, इस नंबर पर व्हाट्सअप लिख के कर दीजिए कि मेरी यही समस्या है, हमारी टीम आपको खुद ही कॉन्टेक्ट कर लेगी और आपकी समस्या का समाधान करेगी, ठीक है। तो इत्मीनान से आप अपनी क्लास लेते रहिए और पढ़ने पर ध्यान दीजिए। बाकी चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है। इस चैप्टर में अगला प्रश्न आता है दोस्तों बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन। बहुत बढ़िया सवाल है और ये सवाल दोस्तों बहुत कंफ्यूजन वाला भी, ठीक है। देखिए बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन ये कब बना, अगर ये सवाल पूछेगा तो याद रखेगा जिस साल दोस्तों कांग्रेस की स्थापना हुई है अठारह सौ पचासी ईस्वी में, उसी साल दोस्तों बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बना था। कुल तीन व्यक्तियों का नाम यहां पर आता है। कितने व्यक्तियों का नाम आता है? तीन व्यक्तियों का नाम आता है। एक व्यक्ति नाम है दोस्तों बदरुद्दीन, Badruddin taiyabbji, Badruddin taiyabbji, तैयबजी, ठीक है, Badruddin taiyabbji का नाम आता है। दूसरा दोस्तों केटी तैलंग का नाम आता है, केटी तैलंग का नाम आता है। और तीसरा Firojshah Mehta का नाम आता है, ठीक है, Firojshah Mehta का नाम आता है। कैसे दोस्तों याद रखा जाए, ये तीनों लोग हैं तो इंपॉर्टेंट, इनका नाम तो याद हो जाता है, लेकिन बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन ऐसे याद रख सकते हैं कि कांग्रेस की जो पहली सभा हुई थी वो बंबई में हुई थी। आपने पढ़ा था गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में दोस्तों इसका आयोजन किया गया था, बहत्तर लोग उसमें हिस्सा लिए थे अठारह सौ पचासी ईस्वी में, व्योमेश चंद्र बनर्जी उसकी अध्यक्षता कर रहे थे, ठीक है। उसी तरह से याद रख सकते हैं बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन ये कब बना है, तो अठारह सौ पचासी में कांग्रेस बनी थी और अठारह सौ पचासी में ये बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन भी बना है, जिसको इन तीन लोगों ने बनाया। लेकिन अगर आपसे दोस्तों सवाल पूछ दे खाली बॉम्बे एसोसिएशन का, जरा ध्यान दीजिएगा, अगर सवाल पूछ दे बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना किसने किया, तब आपका जवाब अलग हो जाएगा, ठीक है। क्या पूछ दे दोस्तों, बॉम्बे, बॉम्बे एसोसिएशन पूछ दे, या फिर सवाल पूछ दे इसी बॉम्बे एसोसिएशन को बॉम्बे नेटिव एसोसिएशन भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? बॉम्बे नेटिव, नेटिव एसोसिएशन के नाम से भी जाना जाता था। अगर दोस्तों सवाल ये पूछ रहा आपसे कि बॉम्बे नेटिव एसोसिएशन की स्थापना किसने किया है, तो याद रखिएगा तब आपका जवाब होगा जगन्नाथ शंकरन ने। किसने किया दोस्तों? जगन्नाथ, जगन्नाथ शंकर ने। जी हाँ दोस्तों, जगन्नाथ शंकर नाम के एक व्यक्ति थे, उन्होंने सबसे पहले बॉम्बे एसोसिएशन बनाया था। तो परीक्षा में ध्यान क्या देना है कि बॉम्बे एसोसिएशन पूछ रहा है कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, अगर प्रेसिडेंसी पूछेगा तब आप अठारह सौ पचासी करिएगा, और अगर प्रेसिडेंसी नहीं पूछा है तब आपको जवाब क्या करना है, तब आपको अठारह सौ बावन जवाब देना है। क्या जवाब देना है दोस्तों? अठारह सौ बावन में ये बॉम्बे एसोसिएशन बना था जिसको जगन्नाथ शंकर ने बनाया था। आप मुझे बताओ, परीक्षा में इतनी बातें अगर नहीं ध्यान दोगे तो गलती होगी कि नहीं? क्योंकि लोगों को क्या फर्क पड़ता है कि बॉम्बे एसोसिएशन है कि बॉम्बे, अ, अ, प्रेसिडेंसी एसोसिएशन है, ठीक है, ब्रिटिश इंडिया, अ, सोसाइटी है या इंडियन सोसाइटी है, दोनों लोगों को क्या मतलब है? मतलब है नहीं, मतलब रखेंगे तो बहुत सारी गलतियां होंगी, इसलिए पहले से आप अलर्ट रहिए और समझते चलिए, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल लिख रहा है दोस्तों कि Mohammedan, Mohammedan Anglo literary society. जैसे ही एंग्लो शब्द आता है ना, बच्चों को एक बात याद आता है कि मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, ठीक है। क्या आता है दोस्तों? मोहम्मडन, हमेशा बच्चों के दिमाग में आता है कि Mohammedan, Mohammedan Anglo Oriental College, क्या आता है दोस्तों? एंग्लो ओरिएंटल, ओरिएंटल कॉलेज, ठीक है। और ये जो मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज है ना, इसकी स्थापना दोस्तों सर सैयद अहमद खान ने किया था। किसने किया था? सर सैयद अहमद, अहमद खान ने किया था। लेकिन दोस्तों यहां पर जवाब अलग है, यहां आपसे पूछ ही नहीं रहा है, यहां आपसे मोहम्मडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी की बात कर रहा है। और ये जो लिटरेरी सोसाइटी है दोस्तों, ये अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में ही बनी थी, याद रखेंगे। और किसने बनाया था दोस्तों अठारह सौ तिरसठ में? तो अब्दुल लतीफ, लतीफ नाम का एक व्यक्ति था, उसने बनाया था, ठीक है। अब्दुल लतीफ नाम का एक व्यक्ति था, उसने बनाया था। दोस्तों अगर ओ, अ, एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की बात करेंगे तो ये तो दोस्तों अलीगढ़ में बना था, अलीगढ़ में बना था। लेकिन दोस्तों ये मोहम्मडन एंग्लो लिटरेरी जो सोसाइटी है ये कहां पर बना था? तो ये कलकत्ता में बना। तो बहुत अंतर है, अगर आप नहीं ध्यान देंगे तो पुनः आपसे गलती होगी और फिर एक सवाल आप गलत करके आएंगे। एक कॉपी कलम लीजिए और नोट करिए। मैं बार बार आपसे कहता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो चीजें आपको दे रहा हूं, समझा रहा हूं ना, इस तरह के कंपैरिजन करके जब आप पढ़ेंगे तभी ऐसे सवालों को आप बता सकते हैं। मैं चाहता तो इस क्लास को बहुत तेज समाप्त कर सकता था, लेकिन दोस्तों आपको कंफ्यूजन कैसे कैसे होता है, मैं आपके कंफ्यूजन को भी दूर करते चल रहा हूं। जैसे लिखा है वेद समाज की स्थापना कब और किसने किया था, तो जो वेद समाज था दोस्तों ये प्रेरित था किससे? उनसे, आ, उनके विचारों से, यार राजा राम मोहन राय के विचारों से। तो केशव चंद्र सेन दोस्तों, राजा राम मोहन राय की जब मृत्यु हो जाती है तो ब्रह्म समाज को विस्तार करने का काम केशव चंद्र सेन को दिया जाता है और बहुत ज्यादा विस्तार भी होता है। हालांकि बाद में केशव चंद्र सेन उससे अलग हो जाते हैं तो उन्होंने अपना एक आदि ब्रह्म समाज बना लिया है, लेकिन खैर वो बात की बात है। तो यहां पर दोस्तों वेद समाज की बात करेंगे तो याद रखेंगे अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में दो लोगों ने मिलकर के दोस्तों वेद समाज की स्थापना किया है। एक तो दोस्तों केशव चंद्र सेन जी हैं, कौन है? एक केशव चंद्र चंद्र सेन जी हैं जो पहले से दोस्तों ब्रह्म समाज से जुड़े हैं, और दूसरे व्यक्ति कौन है दोस्तों? तो दूसरे व्यक्ति हैं, अ, चार्लू, ठीक है। चार्लू का नाम क्या है भाई? किसी व्यक्ति को प-, नाम याद है? चार्लू का नाम क्या? चार्लू नहीं यार, एक सेकेंड एक सेकेंड, श्री धरालू नायडू, क्या नाम है दोस्तों? श्री धरालू धरालू नायडू, ठीक है, श्री धरालू नायडू जी, याद रखिएगा ये दो लोगों ने मिलकर के दोस्तों इसकी स्थापना किया है। बात आती दोस्तों कब किया तो बताई दिया आपको। तीसरी बात आती दोस्तों कहां किया। तीसरी बात क्या आती है कि इसकी स्थापना कहां पर हुई है, तो क्या बताएंगे दोस्तों, इसकी स्थापना हुई है मद्रास में। कहां पर हुई दोस्तों? मद्रास में, ठीक है। तो ये सवाल भी आप याद रखेंगे कि मद्रास में अठारह में केशव चंद्र सेन और श्री धरालू नायडू ने इसकी स्थापना किया। एक सवाल और आता है, जैसे ये वेद समाज है ना, ऐसे ही सवाल दे देता दोस्तों देव समाज, क्या दे देता है? वेद का देव कर दिया। अब बच्चे परेशान, बच्चों को लगता है कि सर एक ही सवाल है क्या? नहीं, एक ही नहीं भैया, अलग अलग है। अगर हम देव समाज की बात करें तो देव समाज की स्थापना किया था शिव नारायण अग्निहोत्री जी ने। किसने किया था दोस्तों? शिव नारायण, शिव नारायण अग्निहोत्री, अग्निहोत्री जी ने किसकी स्थापना किया दोस्तों? वेद समाज की स्थापना किया है, जबकि देव समाज की स्थापना किया, जबकि वेद समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन और श्री धरालू नायडू ने कलकत्ता में किया है, ये याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, ये दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई है, अगर ये लोकेशन कब हुई, लोकेशन नहीं समय जान ले तो अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में दोस्तों याद रखेंगे ये देव समाज की स्थापना हुई है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। इस तरह से आपको कंपेरिजन करके दोस्तों चीजों को पढ़ना और समझना है। Scientific India society, scientific India society का स्थापना यह कब और किसके द्वारा किया गया, तो याद रखिएगा इसकी स्थापना सर सैयद अहमद खान ने कब किया था दोस्तों? अठारह ईस्वी में। अठारह ईस्वी में किसने किया था? याद रखेंगे सर सैयद अहमद खान ने। किसने किया था? सर सैयद अहमद अहमद खान ने दोस्तों इसकी स्थापना किया था। इसी तरह से जो वो था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, वो आगे चल के दोस्तों वो बनता है 1875 में, ये अलग है वो अलग है, ठीक है। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों। ईस्ट इंडिया, ईस्ट इंडिया या फिर ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की स्थापना ये कब और किसके द्वारा की गई है ये बताना आप। तो इंडियन एसोसिएशन अलग है और ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अलग है, ठीक है। कब किया गया दोस्तों? तो याद रखिएगा अठारह ईस्वी में किया गया। अठारह ईस्वी में किसने किया? तो याद रखिएगा दादा भाई नौरोजी ने किया है। किसने किया है? दादा भाई नौरोजी ने किया। इसके पहले दादा भाई नौरोजी ने सार्वजनिक सभा बनाया था ना, उसको भी याद रखेगा और इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। लिख रहा प्रार्थना समाज की स्थापना किसने किया? प्रार्थना समाज दोस्तों, प्रार्थना समाज की स्थापना में कई लोगों का योगदान रहा है, जैसे मुख्य रूप से इसमें आते हैं महादेव गोविंद रानाडे जी, ठीक है। महादेव गोविंद गोविंद रानाडे का नाम आता है और राम रामचंद्र पांडुरंग का, आत्मा आत्मा राम पांडुरंग, रामचंद्र नहीं, ठीक है। याद रखेगा रानाडे का नाम आता है और किसका नाम आता है दोस्तों? आत्मा राम पांडुरंग, रामचंद्र मत करिएगा फिर वही तात्या टोपे वाला नाम आ जाएगा, ठीक है। तो आत्मा राम पांडुरंग का नाम आता है, ठीक है। मैंने कहीं पीछे शायद चर्चा में बोल दिया था तो गलती से वो वाला नाम निकल गया था, ठीक है। ये हुआ। अब इन लोगों ने मिलकर के दोस्तों ये जो बनाया है, कहां पर बनाया दोस्तों? तो याद रखेंगे मुंबई में। कहां पर दोस्तों? मुंबई में इसकी स्थापना हुई। किसकी? इस प्रार्थना समाज की स्थापना हुई। और कब हुआ दोस्तों? तो याद रखेंगे कब का पूछेगा तो अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ। कब हुआ दोस्तों? अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में यमजी रानाडे ने किया है। महात्मा गांधी जी के गुरु के गुरु थे। उनके गुरु कौन थे दोस्तों? गोपाल कृष्ण गोखले। और गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु कौन थे? यमजी रानाडे थे। ये पेशे से एक न्यायाधीश थे और इन्होंने दोस्तों आत्माराम पांडुरंग के साथ मिलकर के प्रार्थना समाज बनाया है। अठारह ईस्वी में इसका निर्माण हुआ है, ठीक है। नेशनल इंडियन एसोसिएशन, जी हाँ दोस्तों, देखिए पीछे आप पढ़ेंगे तो यहाँ ईस्ट इंडियन एसोसिएशन था, ठीक है। जब आप ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की बात किए तो यहीं पर आप फिर से नोट करिए, अगर सवाल देता है East Indian Association, East Indian Association, तब दोस्तों आपने अपना जवाब क्या दिया था कि अठारह ईस्वी में दोस्तों दादा भाई नौरोजी ने दोस्तों इसकी स्थापना की थी। ये आपने पढ़ा, यही पढ़ा, अठारह छाछठ ही लिखा है ना भाई, हाँ छाछठ सही है, ठीक है, इसने किया, इन्होंने किया था। अगर वहीं नेशनल इंडियन एसोसिएशन कर दे, नेशनल शब्द जोड़ दे, राष्ट्रीय शब्द जोड़ दे, तो याद रखेंगे दोस्तों फिर आप करिएगा अठारह ईस्वी में। यह सवाल आपको कहीं मिलेगा नहीं। ये किसने किया दोस्तों? लंदन में किया गया था। कहां किया गया था? तो लंदन में किया गया था, लंदन में किया गया था, लंदन में किया गया था। कब किया गया था दोस्तों? तो भी बता दिया मैंने आपको कब किया गया था, अठारह सौ सड़सठ में किया गया था। और किसने किया? तो ये जवाब दोस्तों आपको कहीं नहीं मिलेगा, आप ढूंढिएगा, बहुत मेहनत से मैंने ढूंढा इसको। मेरी कारपेंटर का नाम आता है। किसका नाम आता है दोस्तों? मेरी कारपेंटर का नाम आता है। इन्होंने सबसे पहले क्या किया था दोस्तों? नेशनल इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किया था। यहीं पे दोस्तों एक सवाल और देता है, ठीक है, ये नेशनल शब्द हटाता है, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं, ठीक है, यहीं पर एक सवाल और देता है, ये नेशनल शब्द हटाता है और खाली इंडियन एसोसिएशन की बात करता है। किसकी बात करता है? इंडियन एसोसिएशन की बात करता है। ध्यान दीजिएगा, कभी भी अगर आपसे आपकी परीक्षा में इंडियन एसोसिएशन की बात करे, यहां पर नेशनल शब्द नहीं दे, ठीक है, खाली इंडियन एसोसिएशन की बात करे, तो यहां पर दोस्तों आनंद मोहन बोस का नाम याद रखिएगा। किसका नाम? आनंद मोहन बोस का नाम याद रखेगा। यहीं पर दोस्तों आप सुरेंद्र नाथ बनर्जी का नाम याद रखेगा, ठीक है, सुरेंद्र नाथ नाथ बनर्जी का नाम भी दोस्तों आप याद रखेंगे, ये लोगों का नाम, ठीक है। और कब इसकी स्थापना हुई थी ये अगर पूछेगा तो याद रखेंगे अठारह सौ छिहत्तर में। कब दोस्तों? अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में तब। लेकिन अगर आप नेशनल इंडिया लिखेंगे तब दोस्तों यहां पर समय अठारह सौ छिहत्तर की जगह उल्टा कर दीजिएगा, छिहत्तर का उल्टा क्या हो जाता है? सड़सठ हो जाता है। और अठारह सौ सड़सठ में विलियम मेरी ने दोस्तों, मेरी कारपेंटर ने, विलियम नहीं, मेरी कारपेंटर ने दोस्तों इसकी स्थापना लंदन में किया था। इस सवाल को भी याद रखेंगे, ठीक है। लोगों को नहीं पता है, ये तीन संस्थाएं हैं, लोगों को नहीं पता, लोग इसको एक ही मान के ट्रीट करते हैं या दो मानकर ट्रीट करते हैं, ये गलती आपको नहीं करना, ठीक है। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना कब और किसके द्वारा किया गया, तो ये भी एम जी रानाडे ने ही दोस्तों इसको बनाया था। इसमें कई लोगों, कई लोग शामिल थे। 1870 ईस्वी में दोस्तों याद रखेंगे ये पूना सार्वजनिक सभा बना है। इसमें एम जी रानाडे का नाम आता है। किसका किसका नाम आता है दोस्तों? मुख्य रूप से एम जी रानाडे का नाम आता है। दूसरा नाम आता है दोस्तों एस एच शॉर्टकट में लिख देता हूं ना, कम जगह लेगा, ठीक है। क्या आता दोस्तों? एस एच चिपलुंकर, चिपलुंकर याद रहेगा, एच एस चिपलुंकर का नाम आता है। जी हाँ दोस्तों, एस एच चिपलुंकर। इसके अलावा दोस्तों गणेश वासुदेव जोशी जी का नाम आता है, तो जीवी जोशी लिख दूं, गणेश माने हो जाता है जी और वासुदेव हो जाएगा वी और जोशी लिख दे रहा हूं, तो जीवी जोशी याद रखेगा। ये लोग मिलकर के किसकी स्थापना की? अठारह सौ सत्तर ईस्वी में पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना इन्होंने किया है, याद रखेंगे। सत्य शोधक समाज की स्थापना कब और किसने किया है? तो याद रखेगा ज्योतिबा फूले जी ने किया। किसने किया दोस्तों? ज्योतिबा फूले जी ने किया है। किस वजह से किया दोस्तों? तो जो अस्पृश्य जाति के लोग थे उनको विमुक्त कराने के लिए इन्होंने बनाया है यह सत्य शोधक समाज। और कब बनाया दोस्तों? तो अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले जी ने किया है। अस्पृश्य या शूद्र जातियों के लिए दोस्तों इस समाज का निर्माण किया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College की स्थापना। देखिए जब एक कॉलेज बना तब आ गया था दोस्तों अठारह सौ पचहत्तर, और अठारह सौ पचहत्तर में याद रखेगा सर सैयद अहमद खान ने इसकी स्थापना किया है। किसने किया है? सर सैयद अहमद खान ने, सर सैयद अहमद खान ने इसकी स्थापना किया है, याद रखेंगे, ठीक है। एक सवाल देता है दोस्तों इंडियन लीग, बहुत अच्छा सवाल है। इंडियन लीग की स्थापना कब और किसने किया, बहुत बढ़िया सवाल है, परीक्षा में बहुत सारे बच्चे गलत करते हैं, याद रखिएगा। इंडियन लीग की स्थापना का कहां पर हुआ था? अगर कहां पूछेगा तो बताइएगा कलकत्ता में। कहां पर हुआ था दोस्तों? कलकत्ता में हुआ था इंडियन लीग की स्थापना। कब पूछेगा तो क्या बताएंगे दोस्तों? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ था। और किसने किया था? तो शिशिर कुमार घोष का नाम आता है। किसका नाम आता है? शिशिर कुमार, शिशिर कुमार घोष का नाम आता है, जिन्होंने क्या बनाया दोस्तों? याद रखेंगे इंडियन लीग की स्थापना किया। कब दोस्तों? अठारह सौ पचहत्तर में कलकत्ता में इंडियन लीग बनाया गया था, याद रखेंगे, ठीक है। Aarya samaj की स्थापना कब और किसने किया है? तो Aarya samaj दोस्तों कहां बना था, कहां? तो याद रखेंगे दोस्तों इसकी स्थापना मुंबई में हुआ है। कहां पर? मुंबई में Aarya samaj की स्थापना हुआ है। कब हुआ है? तो अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ है। किसने किया है? तो दयानंद सरस्वती जी ने किया है। किसने किया है दोस्तों? दयानंद, स्वामी दयानंद कर लीजिए, स्वामी, स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने दोस्तों इसकी स्थापना किया, जिन्होंने वेदों की ओर लौटो या फिर शुद्धि आंदोलन वगैरह चलाया था, ठीक है। तो इसको भी याद रखेंगे, बहुत अच्छा सवाल है, कई सारे सवाल यहां से पूछे जाएंगे परीक्षा में। आगे बढ़िए, थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने किया? जी हाँ दोस्तों, थियोसॉफिकल सोसाइटी बच्चे यही नहीं जानते कि थियोसॉफिकल सोसाइटी का स्थापना कहां पर हुआ है। मान लीजिए सवाल दे दिया कि इसकी स्थापना दोस्तों कहां हुआ है, तो क्या बताएंगे? याद रखेगा अमेरिका में। कहां पर दोस्तों? अमेरिका में थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना हुई थी। दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल दोस्तों, थियोसॉफिकल सोसाइटी ये कब बना था? बनाया था दो लोगों ने, लेकिन कब बना था? तो वही अठारह सौ पचहत्तर ही अभी चल रहा है दोस्तों, याद रखेंगे अठारह सौ पचहत्तर में बहुत सारे काम हुए थे, ठीक है। अठारह सौ पचहत्तर और अठारह सौ इक्यावन ये दोस्तों मल्टीपल चीजों के लिए जाना जाता है। और किसने किया था? तो याद रखेगा यहां पर ब्लाटवात्स्की का नाम आता है। किसका नाम आता है? ब्लाटवात्स्की, वात्स्की का नाम आता है दोस्तों। और दूसरा नाम आता है कर्नल अल्काट का। किसका नाम आता है? कर्नल अल्काट, अल्काट का नाम आता है। ये दो लोगों ने मिलकर के दोस्तों थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना किया था। कहां पर हुआ था? अमेरिका में हुआ था। नहीं पता होता तो लोगों को ये लगता है कि थियोसॉफिकल सोसाइटी भारत में, नहीं, ये थियोसॉफिकल सोसाइटी की सदस्य थी एनी बेसेंट जी, वो भारत में दोस्तों इसके उद्देश्य को पूरा कर रही थी, तो उसको आप ध्यान में रखेंगे, वो अलग चीज है, ठीक है। लिख रहा है इंडियन एसोसिएशन की स्थापना, पीछे मैंने आपको पढ़ाया भी, देखिए कि इंडियन एसोसिएशन पूछेगा तो आप बताइएगा कि इंडियन एसोसिएशन 1875 में दोस्तों बना था, 75 ईस्वी में बना था। और यहाँ पर दो व्यक्तियों का नाम मैंने आपको बताया, एक तो दोस्तों इंडियन एसोसिएशन में आपको सुरेंद्रनाथ बनर्जी का नाम बताया गया और दूसरा आनंद मोहन, अच्छा अठारह सौ पचहत्तर नहीं अठारह सौ छिहत्तर था, ठीक है। एक तो किसका किसका नाम बताएगा दोस्तों, छिहत्तर में एक सुरेंद्रनाथ बनर्जी का नाम बताया गया, पीछे आपको दिया हूं सुरेंद्र नाथ बनर्जी का नाम बताया गया, और दूसरा आनंद मोहन बोस का नाम बताया गया। किसका नाम? आनंद, आनंद मोहन, मोहन बोस जी का नाम बताया गया, याद रखेंगे दोस्तों। और दोस्तों कहां पर हुआ है इसकी स्थापना, तो याद रखेंगे कलकत्ता में। कहां पर दोस्तों? कलकत्ता में यह इंडियन एसोसिएशन बना था, तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा, पीछे दोस्तों आपको बता दिया गया, ठीक है। United Indian committee की स्थापना दोस्तों कब और किसने किया है, याद रखेगा, यह United Indian committee की बात कर रहा है। और ये जो कमेटी बनी थी दोस्तों ये कब बनी थी, ये अठारह सौ तिरासी में बनी थी, ठीक है, अठारह सौ तिरासी में बनी थी। आपने नाम सुना होगा व्योमेश चंद्र बनर्जी का, किसका नाम? व्योमेश चंद्र बनर्जी का दोस्तों नाम सुना होगा, याद रखेगा ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किया था, ठीक है। ये उस समय चर्चा में चल रहे थे United Indian committee की वजह से, तो इसका नाम याद रखेंगे। एक सवाल और आता है दोस्तों यहाँ पर, सवाल बहुत अच्छा है, सुनिएगा ध्यान से क्या कर रहा है। सवाल देता है United, United Indian, United Indian Patriotic Association, क्या कहता है दोस्तों? United Indian Patriotic, patri Patriotic Association की बात करता है, ठीक है। और कहता है दोस्तों ये जो एसोसिएशन ये किसने बनाया, तो यहां पर देखिए दो लोगों का नाम आता है। एक लोग का नाम है सर सैयद अहमद खां, जी हाँ दोस्तों सर सैयद अहमद खां, जी हाँ दोस्तों सर सैयद अहमद खान इसकी स्थापना किया था। और दूसरे व्यक्ति हैं दोस्तों बनारस के राजा थे शिव प्रसाद सितारे हिंद, क्या नाम है? शिव प्रसाद, प्रसाद सितारे हिंद, सितारे हिंद इनका टाइटल था दोस्तों, याद रखिएगा। ये दो लोगों ने मिलकर के इस पैट्रियाटिक एसोसिएशन का स्थापना किया था, जिसका नाम इसी के जैसा है यूनाइटेड इंडिया पैट्रियाटिक एसोसिएशन, ठीक है। तो ये नाम है दोस्तों। और कब दोस्तों ये संगठन बना था, तो याद रखेंगे अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। कब बना था? अठारह सौ अट्ठासी में बना था। तो जरा सोचने वाली बात है, पहले वाला जो था वो तिरासी में था, जो हम लोग पढ़ रहे हैं कि United Indian committee जो बनी थी ये डब्ल्यू सी बनर्जी के अध्यक्षता में दोस्तों बनाई गई थी, वो संस्थापक थे और अठारह सौ तिरासी में बनी थी, जबकि जो सितारे हिंद ने बनाया वो अठारह सौ अट्ठासी में बना और वो पैट्रियाटिक एसोसिएशन है। तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जिनका नाम एक दूसरे से मिलता जुलता और ऐसे में बहुत कंफ्यूजन होता है और समझ में नहीं आता कि सर क्या किया जाए, आखिर कौन सा जवाब यहां पर सही होगा। तो मुझे लगता है कि सीरीज आपके लिए बड़ी हेल्पफुल रही है और इस सीरीज के माध्यम से या इस वीडियो के माध्यम से आपका कॉन्सेप्ट आज क्लियर हुआ होगा। अगर आपको आज लग रहा है कि आज की क्लास जबरदस्त रही है और Nitin Sir ने जबरदस्त चीजें सिखाई, जहां पर हमसे गलतियां होती उन चीजों पर दोस्तों ध्यान दिलाया, तो दोस्तों एक निवेदन आप सभी से, वीडियो को पूरा देखिए, इस वीडियो को भी पूरा देखिए। और आज अगर हमारा एक सौ लेक्चर है। तो आप सोच सकते हैं कि जो इंसान इतना शानदार लेक्चर दे रहा है वो बाकी के 119 लेक्चर में आखिर क्या पढ़ाया है। एक बार दोस्तों आप पलट के जरूर देखिएगा, क्योंकि जो 120 लेक्चर अभी आपको दिखा रहा हूं ना, इसमें से 45 लेक्चर शुरुआत के प्राचीन इतिहास से संबंधित हैं, पूरा प्राचीन इतिहास का निचोड़ आपको दे दिया गया। 46 से इक्यानवे नंबर तक मिडावल हिस्ट्री की क्लास चली है और बानवे नंबर से जो हम लोग क्लास अटेंड कर रहे हैं, यानी अब हमारी 28 क्लास कंप्लीट हो चुकी है, modern history की क्लास है, ठीक है। तो पीछे की क्लास भी आप जरूर देखिए, यही आपसे एक निवेदन है। मुझे पता है कि पीछे की क्लास अगर आप देख लेंगे ना तो बेशक आपकी सारी चीजें तैयार हो जाएंगी। Study91 के प्लेटफॉर्म से किताबें भी आती हैं, ई बुक भी आता है। ई बुक दोस्तों आपको खुद से प्रिंट आउट कराना होता है और किताबें सीधे आपके घर जाती हैं। अब प्लस फाउंडेशन हमारा बैच जो चल रहा है ना, मैंने आपसे कहा ना कि Nitin Sir के ऊपर अगर भरोसा करना है तो दोस्तों एक बार आप हमारा फाउंडेशन बैच ज्वाइन करिए, क्योंकि उसके बाद modern history का जो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा ना, उससे आप भारत का कोई भी एग्जाम बीट कर सकते हैं और एक क्वेश्चन भी दोस्तों आपके परीक्षा से बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट जब क्लियर होगा, हमारा आधार मजबूत होगा, बेस हमारा मजबूत होगा, तो गलती कहां होगी भाई, गलती होने का सवाल ही नहीं बनता है, ठीक है। तो चलिए आज का फिलहाल इस सेशन समाप्त होता है, उम्मीद करता हूं अच्छा लगा होगा। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.